हेलो दोस्तों, कैसे हैं? दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत सारे भाइयों का जो कमेंट रहता है, मैसेज रहता है कि हम जो है अगर विदेश जाएं, दुबई जाएं, किसी भी कंट्री में जाएं तो जो है कौन सा काम सीख करके जाएं। क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में होता है कि हम क्या काम सीखें, क्या जो है बाहर बहुत ज़्यादा चलता है जिसमें जो है हमको ज़्यादा अच्छी सैलरी मिलेगी, तो हम वही काम इंडिया में सीख करके फिर उसके बाद जो है दुबई जाएँ। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में आज मैं आपका यही कन्फ्यूज़न दूर करने वाला हूं और यही चीज़ आप लोग को बताऊंगा कि कौन सा काम जो है आप सीखिए जिसके बाद आप जो है बाहर जाइए, आपको बढ़िया सैलरी मिलेगी। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि आ, मैं एक ACtechnician हूँ, तो बहुत सारे ACtechnician अभी जो है दुबई जाना चाहते हैं, तो बहुत सारे लोग अभी काम सीखना चाहते हैं। तो दोस्तों उनको मैं एक ही चीज़ बताऊँगा कि यूएई के अंदर मैं छः साल रह चुका हूं, तो वहाँ का जो एक्सपीरियंस है वही मैं आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करता हूं। तो बहुत सारे लोगों के जो दिमाग में होता है कि हम क्या काम सीखें तो जिसकी वजह से हमको जो है ज़्यादा सैलरी मिलेगी, तो मैं वहाँ पर जो है जितने दिन रहा हूँ तो मेरा काम ही यही था कि हर कंपनी में जाना, इसी के घर में जाना या फिर जो है फैक्ट्रियों में जाना, जहाँ पर जो है एसी लगे हुए होते हैं तो उन एसी को सही करना, मेंटेनेंस करना, यही हमारा काम था। तो दोस्तों मैंने बहुत सारे लोगों से बात भी की थी, बहुत सारे लोगों से मिलता भी था, बहुत सारे लोगों से बात करता था, तो हर इंसान की सैलरी के बारे में भी जो है जानकारी लेता था। तो सैलरी वगैरह आपको अगर हम बता दें तो भैया चाहे वो जो है ACtechnician हो, चाहे वो प्लम्बर हो, चाहे वो जो है इलेक्ट्रिशियन हो, चाहे वो जो है वेल्डर हो, चाहे वो जो है मतलब राजमिस्त्री घर का जो काम करता है वो हो, दोस्तों हर किसी एक वर्कर की सैलरी लगभग जो है स्टार्टिंग जो होती है, यानी कि जब भी बंदा जो है फ्रेशर होता है, हर एक वर्कर की सैलरी लगभग सेम होती है। जैसा कि मान लिया आप जो है ACtechnician है, उसमें भी आपको जो है 1200 दिरहम से 1300 दिरहम के बीच में आपकी स्टार्टिंग सैलरी होगी, अगर आप एक अच्छे टेक्नीशियन हैं तब। अगर नहीं है तो आपकी जो है 1000 तक भी लग सकती है, यानी 1000 दिरहम जो कि इंडिया का लगभग 20,000, या अगर आप अच्छे टेक्नीशियन हैं और पहली बार जा रहे हैं तो 22 से 23 हज़ार लगेगी। वैसे ही दोस्तों अगर हम बात करें, चाहे वो शटरिंग कारपेंटर हो, प्लम्बर हो, किसी भी प्रकार का काम करता हो, उसको जो है सैलरी स्टार्टिंग लगभग 1000 से 1200 दिरहम ही मिलती है। दोस्तों यही रियलिटी है। बाकी एजेंट आपको कितनी भी बता दे, आपको 1500 बता दे या 1200 बताने के बाद जो है ओवर टाइम प्लस खाने का पैसा, बाकी एजेंट जो है आपको चाहे कुछ भी बता दे उस पर जो है आपको 100% भरोसा नहीं करना है, क्योंकि एजेंट जो है आपको सिर्फ यहाँ से भेजना चाहता है और आपसे पैसे लेना चाहता है, बाकी उसका दूसरा जो है कोई मकसद नहीं होता है। हाँ, कुछ एजेंट ऐसे होते हैं जो आपको रियलिटी बता देते हैं, लेकिन 100 में से वो एक दो एजेंट ऐसे होते हैं जो आपको 100% रियलिटी बताएंगे कि आप किस कंपनी में जा रहे हैं और कैसा कि आपका सिस्टम है। तो वही चीज़ मैं बता रहा हूँ कि अगर आप लोग जो है बाहर जाना चाहते तो बिल्कुल भी आप चाहे कोई भी काम सीख लीजिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके दिल में जो भी है, यानी कि आपका जो भी दिमाग और दिल कहता है, आप वही काम सीखिए। आप जैसे कहीं पर जाते हैं तो आप बहुत सारे काम ऐसे देखते होंगे जिनमें जो है आपको लगता होगा कि ये मैं काम सीख लूँ तो ये काम मेरे लिए अच्छा रहेगा, तो वही जो है आप काम सीखिए। ऐसा नहीं है कि आपको एक पर्सनली किसी के बताने से काम सीखेंगे उसके बाद जो है आपको सैलरी अच्छी मिलेगी, ये आपके ऊपर ही है। आप किसी के बताने से कोई भी काम मत सीखिएगा, आपको जिस काम में इंटरेस्ट हो आप वही काम सीखिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसमें आपका जो है दिमाग भी लगेगा, आप काम जल्दी भी सीख जाएंगे और उसके बाद जो है आपको सैलरी भी मिलेगी। तो सैलरी स्टार्टिंग जो है वो आपको हर एक काम में लगभग यानी कि थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, बट हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपको इससे ज़्यादा ऊपर सैलरी नहीं मिलेगी। इसके लिए आपको अगर आपको सैलरी बढ़वानी है तो आपको जो है लगन से काम करना होगा और थोड़ा जो है एक्सपीरियंस लेना होगा। वहीं पर रह करके साल दो साल आपको जो है वहाँ पर काम करना होगा। दो तीन साल आप काम जब कर लेंगे उसके बाद जो है आपकी अगर दूसरी कंपनी में आप जाते हैं तो आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। और बाकी अगर आपसे कोई कहता है कि आप ये काम सीख लो तो आपको जो है वहाँ पर पचास हज़ार साठ हज़ार मिलेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उतनी सैलरी पाने के लिए जो है आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम उस कंट्री में जो है लगाना होगा। चाहे आप किसी भी कंट्री में जाएं, उसके बाद जो है आपकी सैलरी अच्छी होगी, यानी कि इंक्रीज होगी। ऐसा नहीं कि आपको जो है सिर्फ जिस सैलरी में आप अभी काम कर रहे हैं वही सैलरी में काम करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैंने जो भी बात बताई है आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आएगी। अगर फिर भी कुछ डाउट है तो आप लोग जो है पूछिएगा, मैं उसका जो है कमेंट में आप लोग का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही आप लोग कमेंट करते रहिए, अगर कोई जानकारी आप लोग को पूछनी है तो। मिलते हैं दोस्तों।